दोस्ती तो इंडिया के साथ भी होने चाहिए मैं तो कहते हूं इंडिया और पाकिस्तान का बार्डर खोल दें यहां पर ट्रेड हो जैसे यॉर्प की साथ हो रही है हमें मैं कहता हूं कि दुनिया में कोई भी कौह में तरक्की जो है ना वो लड़ाई करके नहीं करते इस वार ऑफ एकनामिक और इंडियांस वी आर से नहीं आगे बढ़ने के जी ट्वैंटी कर दो हमें खुशी होगी कि आप आगे बढ़ने हैं उसलेम जुईश होना कोई नहीं मैं आप वो कहता हूं खुरेश साब जे राम जी की लोग सुनने आगे मुझे किसी नहीं क्या कह दिया मैं कहता हूं यार अल्ला जो जिसमें इंसानियत अल्ला उससे प्यार करता है बगवान प्यार करता है यहुआ उससे प्यार करता है तो नहीं माल रूट पर खड़ो के कहरो आते जाते लोग सुनने दूर भी खड़ें बलकि मैं उनको भी कहता हूं जे महताजी कि यह हिससे क्या होते सब कुछ मां मिलता है जंसी स्पेस और देखो देखो तो बात की चीजverse मेय कहते हुं आप rzecz हम नहीं नहीं घर हम tão है द्सक्राड आ नहीं कहा रहा है तो में यह कहना चाहरा हूं हमें दाल रोटी में इतना तो और अगर हमें उपर वाले के बाद किसी ने बचाना है ना तो हिंदुस्तान बचाएगा चाइना नहीं बचाएगा अगर बचाए तो मुझे यह अलट का देना इंसान नरेंदर मोदी को आप एजा पाकिस्तानी बताईएगा के अपने मुलक लिए बहुत बेतर काम कर रहे है बहुत सही कर रहा है और वो अगे ले जा रहा है हमारे इधर भी ऐसा को होना चाहिए अला करें को आए और जो हम साब को आगे लेकर चले बजुदूर्ग है इनका माइंड अमेरिका की वहां पर जो शिप शिप होंगी वो इंडिया के अंतर रिपेर होगी इंडिया की है कि आपको पाकिस्ताना की फिर इंडिया इस वकर तो इंडिया स्टोंग बेंड ये बेदर है किस किसे एंडिया फैद्स्राइब कीस्था धोड़ी मपाकिसदन छोटा इस यह很好 fashion would एक स्वाल है जिस तरह से नरेंदर मोदी की हुकूमत में इंडिया दुनिया के पांचिववडी महिशत बन गया क्या नरेंदर मोदी जैसा होकुमरान पाकिस्तान के पास भी होना चाहिए जो पाकिस्तान को भी पांच बड़ी महिशत बना चाहिए बिल्कुल होना चाहिए क्यों नहीं होना चाहिए आप कैसा समयते हैं इंसान नरिंदर मोदी को आप एज़ा पाकिस्तानी बताईएगा कि आपने मुलक लिए बहुत बेतर काम कर रहे है बहुत सही कर रहे है और वो अगे ले जा रहे हमारे इधर भी ऐसा कोई होना चाहिए और जो हम सब को आगे लेकर चले देखें बुजर्ग हैं इनका माइंड सेट चेक करें ये कह रहे हैं कि हमें भी ऐसा हुकुमरान मिलना चाहिए नरिंदर मोदी जैसा हुकुमरान मिलना चाहिए जो हमारे मुलक को भी तरकी की तरफ लेकर जाए तो हमारे दर्मियान छो नफरते हैं खतम होकी बहुत चल्दी पैदा हो जाएगे यहां पर चो नफरते हैं लोगों के दमाग में जो बरी कही है इंडिया के खलाफ क्या यह पॉल्टिकल स्टेंट है या फिर वागे में हैं हमसे नफरत करनी चाहिए इंडिया को लिए नफरत इंडिया को हमसे क्राइब हमें इंडिया कुछ रहे हम आपना काम करते हैं वह हमें न टोके हम उन्हें नहीं टोक सकते हैं कोशिश कर चाहिए कि हम जो हैंना पूराइक को अपने आपको आपको रहा गाले ताली मीडियर निजाम देख लिए उनकी अब दे लें उनकी एप के टेकनोलजी और जो होता हम बहुत पीछे हैं सर हम कहते हैं कि हम तो मुसलमान सबसे अफ़जल हैं सबसे अच्छे हैं तो हम पीछे क्यों रहें दुनिया से इस लिए कि वह मधभ तो अपनी जंगा है लेकिन जो मेनत है कोशिश है तलीम है वो इदर नहीं है वो इदर सब जो है न दोल फोरा बोट जो न चल चला का का काम क करते हैं पूरी बहुत बहुत अच्छी बाते सर यहां पर हम हर चीज के अंदर देखें कि जो कुछ भी नहीं करता वो मजभब इसलाम को बीच में ले आता है चाहे वो पांच वकत की नमाज पढ़ता हो ना हो चाहे वो फर्याज जदा करता हो ना हो लेकिन वो जब बात आती है किसी भी बात में इसलाम को बीच में लेकर कहते हैं कि यह तो अजाज़ती नहीं है क्या हम इस तरह की बाते करेंगे तो क्या अगर हम इंडिया से ट्रेड कर लेते हैं तो आपको नहीं लगता कि यहां पर जो चीजे हमें आटा यहां पर कि अगर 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 देड करेंगे तो 25 रुपे केजी मिलेगा सस्ता मिलेगा यह चीजे हमें होकुमरान नहीं बताते हैं यह गलत बात है न होना चाहिए कश्मीर के मसले को भूल जाना चाहिए कश्मीर का मसला तो है अपनी जिए का है वह अगर थोड़ा सा इस्यू हो बड़ा बना कर दिखा देते हैं वह उनकी हुकूमत है उनके एडिये में है उन्हें मन से रहने दें सुकून से रहने दें यह जब भी मसला होगा लोगा बेतर करेगा क्या हमारे हलाद है कि कश्मीरियों को भी वापस ले अपने मुलक के अंदर ले गया है चले हम उनसे कार रोज रोजगार उदर है वो कैसे आ सकते हैं इदर आगे महाजरों के रहना फकीर बंजेंगे दर यह बाते फिर हमें क्यों ने समझ में आती है यह अपने अपने तमाह की बात है वाजार हम पोल्टिशन को भी आई यह बात समझ आ जाती तो हम हम और इंडिया एक होती है दुनिया के सबस्कर बेड़ी पावत तागत होते हैं बिल्गए एक दूसरे से वैदा असल करते हैं क्या है क्या है क्या है लगए जन्ग में क्या इस देना चाहेंगे उनलों मिलकों के तरमिया जो भी मामला यह नको उच्छे तरीके से हल करें मजाकरत के साथ अगर कोई गुसा घिला है तो वो खत्म करें और अवाम का सोचें अपने मुलक का सोचें सब लोगां का सोचें इंडिया में हमारे बाइब मुसल्मान हैं उनका भी सोचें क्या आप दूर तैल ड़ाईचा करें कि इदर बाम भैंगरें कि नुफान तो दोनों कही है से कैसे हैं अल हम्दॉल्ह मेरा नम मेकबूल किया बक्स है अब जबर्दस हो गया शर बेसिकली बात करें का रहा है क्या खायरा है क्या गुजारा हो रहा नहीं का मुझा आहा हो जाए ता इस टाइम के अंदर पकूलांप अच्छे हैं नंगा लाइफ एंजॉय कर रहे हैं, हमारे पार सितनी गाड़ी है, जो बंदा गरीब है, वो कहा है, और कुछ नहीं है, रुल गहा है, यह हो गहा है, यह हो गहा है, लेकिन अगर ओवराल पाकिस्तान की अलाद का देखे जाए ना, तो मजोटी जो वो काम ही नहीं करती, वो फ्री फ सारे अमारी इफाज़त के लिए है, सियासत दान हमें मतलब वो मुलक चला रहे हैं, जो इतने बड़े यहोदों पर चले गए, वहां पर वो बैठके अपने मुलक चला रहे हैं, और हम उनको कह रहे हैं, और हम क्या करने का लाइक भी नहीं है, हम अपनी फैमली को कमाके नि दे सकते हैं, हम तबस्रे वो लोग करते हैं, जिनको घर में कोई दूसरी तफ़ा दाल नहीं देता, वो तबस्रे कर रहे हैं, सर बेसिकली अभी मेरा जो टॉपिक है, बात करने का परपस है, अभी रिसेंटली आपको ख़बर मिल की होगी कि नरिंदर मोदी जो इंडिया के एक सोच की बात है, पाकिस्तान के लिए डिस्कास करने का परपस है कि यूएस ने अभी इंडिया को काया कि 2030 तकर नेवी लोजिस्ट्रिक हब बनाने जा रहे हैं इंडिया को, हर तरफ नेवी के उनके जहां पर मिजायल की जरूरत होगी, वहां पर उनकी रिपेर हो सकती है नेवी इसकी जहां पर शिप्मेंट होती है, तो पाकिस्तान की नेवी तो बहुत कमजोर होजेगी इसके सामने, अल्रेडी इंडिया आप भी देखे न, इंडिया मुकाबला करा है चाइना का, तो जब चाइना की बराबर आएगा तो पाकिस्तान तो बहुत चोटा हो आपको पता है कि जो फाज और इदारे हैं, वो उनका नाम है एक दुनिया में, ठीक है न, उनके पास एक्विप्मेंट जितने भी हो चीजें भी हो, और जो हमारे पाकिस्तानियों को मुस्लमनों का जजबा है न, उसको निरिदर मूदी या इंडिया वो हरा नहीं सकता, ठ खेला जाता है जजबे के साथ, एक बंदा डांग सोटी लेके आ जाता है न, वो बंदूग वाले को मारके भी उड़ा देता है, यह तो लोजिक के खलाफ है, लेकिन बात जजबे की है, मैं यहाँ पर बैठा हूँ, बंदूग लेके बड़ा मेरे पागोला, आप वहां से तक अगर पहुँची थी अगर हम जिते तो उनकी टंकेशा ऑड़ा कैसे आथा, लेकले के जानों के नज़रा तने दिये मारे, जान देना मक्सद नहीं है, सर, यहां पर जंग करना भी मकसद नहीं है, यहां पर अपनी त्यारी करना मेरा मकसद है, मेरा मसद आपको एक्स्र स्थाइबंट करद 15 मुसें कांग को इसको contenu से मुलक को यूरप को अजयिroyable पूरी से उन्याओ पूरी कि वह दी है लोग यहां पर पे हैं दारे हैं चार मौसम कि बात करने आप चार मौसम अगर अगर आप बात करें यूएस की तो वहाँ पर तो तकरिबर 9 महीनने पूरी के पूरी सद्धी बढड़ती है, 2 या 3 महीनने उन को सद्धी के मिलते हैं, गर्मी के मिलते है हैं, वो अदर भी सर्वाइफ कर रहे हैं, चार मुसम की बाध ये लोजिक नहीं समझ चारा कि मैंने कहा कि वो अपने डिफेंस को सिस्टम को मजबूत कर रहें तो हमें भी करना चाहिए सर हमें को भी करना चाहिए वो मैंनی आप इंके तेरा तरीकों सर इसी महिने के तेरा तरीक्ष को वह चंद्रियान ध्री ल्वाश करने जा रहें सपेस मिशन है आपको पता सपेसमिशन क्या होता है देखो डिफेंस से पहले हमें अपनी ट्रेड को मजबूत करना है जैसे ही यॉर्प का देखें यॉर्प के 18 मुलकों ने अपने बार्डर खोल दिये और दुनिया में पहली जंग अजीम दूदरी जंग अजीम सबसे पहले ज्यादा लड़ाईयां कहां पी हुएं सबसे पहल करने चाहिए 75 साल लगे करने चाहिए देखो अब यह ना आपने ठीक करने यहां से पोजिटिव मैसेज दें दोनों के दिर्मयान महबत पैदा हो यहां के वजिराजम वहां जाए वहां के यहां है तो जब बड़ों के दर्मयान सुला होगी आपको नहीं बड़ाना के चीजसे बिलाना के हमें ट्रेड पराथ करना के एकनोमिक पर बाथ करनी चाहिए पने अदारों को म्श्बूत करने पर बाथ करनी चाहिए अपनी अद्लिया अगर पांस्पी बढ़ नुक्सान था को दुनिया में उन्होंनों मनवा लिए अपने आपको हम कब मनवाएंगे जब हम ट्रेड करेंगे जब हम काम करेंगे जब हम पॉजिटिव सोचेंगे सर्फ फ्यूचर कैसे देखते हैं अगर एजुकेशन सिस्टम पर आज गोर कर लें तो आपको नहीं लगता कि हम ठीक हो जाएंगे देखो फ्यूचर सिस्टम पर जब हम बात करें एजूकेशन सिस्टम की तो मारे मुलक में बजट कितना रखा है सबसे नहीं कर सकता हमें साथ चीज़ों को चलना चाहिए बेसिक जो है बेसिक एजूकेशन है और साथ उसकी ट्रेड को में डॉल्प करने बड़ेगे सबसे पहले चीज़ें मैं एक्जेंपल देता हूं कि पहले अपने घर में हम दारोटी चीज़ें खाने के काबल हो जा रहा हूं हमें दाल रोटी में इतना उलजाया क्या है हमें टिकनोलोजी के बारे में पता ही नहीं है करें हमारी कौन को अभी तक हम उस लेवल पर आई ही नहीं है करा सारोटी से बाहर निकलें मैं कैता हूं कि एक मनदा गर कीआ बात कर ले एक गर hoping अजियु कहाने पीने के काबल होता है पर सोचता है वह भाइक ले लो फर कें मैं कार ले लूँ जब वह भाइक में अ जिए पूमने फ्र ने जाँ। मैं पूरिकि सिले सोचने हैं लोगी बहूत बहुत अच्छा की आप से बाद करके बहुत लोगिकल इंसान हैं आप असवाली कृपा आटिशुटे मियूं जिए एक क्वेशन लेकर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ सर क्वेशन यह है कि USA की मीटिंग के लिए थे नरेंदर मोदी नरेंदर मोदी साब वहां पर गए और वहां पर बहुत सारे जो एग्रिमेंट से वह उसमें पर भी सिगनेचर हुए उसी के साथ साथ सर अभी एक बहुत हमाराइ इंडिया इतना ज्याधर आपनी नेवी को स्ट्रूंग कर रहा क्या पाकिस्तान को भी इसके बारे में सोःना चाहिए मैं पाकिस्तान करदा हम कहते हैं लड़ना मरना है हम एक हाथ की दोंग लिया है गोरा गोरे ने काटने की कोशिश की हम नहीं कटे एक दिन हम फिर जुड़ेंगे आपको पता होगा कुरैशी साहब दो साल पहले जब डिजी आइस पी आर आसिफ गफूर साब हुआ करते थे मेजर जर्नल इंडियन स इस वज़े सेंटर नहीं हुए कि वो वो अपना बढ़ा चड़ा कि आपको दिखा रहे थे यहां से पाकिस्तान की आउगस्ट्रा भी भी निकल गई थी मेजर गोरे वारिया साहब हैं बहुत अच्छा किरदार अदा किया उस तेम हमारे जर्नल बाजवा साहब होते थे बह मिशन नहीं देने चाहिए अगर आप ट्रेट की बात करें देखें इंडिया जी ट्वैंटी में क्यों क्या अब यह वह वार नहीं है अब तो वार बटन की दुनिया जानती बेवकूफ नहीं है वरना रशिया उक्राइन जो चल रहा है मैंना खिल यह डिड़ घंटे की जं आया उनके शिप्स यहां पर आया है मैं तो लहुर में खड़ाओ के कह रहा हूं वो बलुचिस्तान वाले रो रहे हैं कि हम लकडी की किष्टियों में मचली पकड़ के गुजारा करते थे यह डिड़ार वाले बड़े शिप ले आया दूर तो कई मचली ही नहीं पानी में उस टेम किसी ने आवाज नहीं उठाई आएंदा जो ट्रेड होगी वो यहां वो कंप्यूटर करेगा यहां वो समंदर करेगा आप आप देखें दुबई को एप्रिहेंशन है कि अगर गवादर हैक्टिफ हो जाता है तो आपका मीडल इस्ट बैट जाएगा आपका मीडल इंट्रेस्ट है इट इस वार ऑफ एकनामिक और इंडियन्स वी आर सेंग तो यू यू और ब्रॉदर्स वी आदफ मेंबर आफ वन फैमिली कौन ग्रेजूलेशन की जी ट्वैंटी कर हमें खुशी होगी कि आप आगे बढ़ने हैं सर जी ट्वैंटी के लावाजी सेवन खड़ा होके यू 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 चाले जा रहा है फिर उन्होंने किसी हमारे जर्नल को पकड़ लेना है मैं कुछ नहीं उनके जी टेपी के बारे में कहूंगा बराल हमारा जीरो इशारिया फिफ्टी टू गया ग्रॉस डूमेसिक प्रोडेक्स अग्वानिस्तान जो 40-45 साल जं क्या वजवाद है कि हमने इंडिया को एक दूसरे खाते पर लिया हुआ है सिर्फ दुश्मन की निगाह से देखते हैं लेकिन अगर हम आखे खोल कर देखें तो वह बहुत बड़ी उपर चुनुटी है पाकिस्तान के साथ करते हैं तो पाकिस्तान की गुरुबास खतम हो ज सल्मान इस वक्त हिंदुस्तान में रहे हैं कितने फिर हम बात करते हैं टू रिलीजियस थियोरी टू नेशन थियोरी भगवान अल्ला गौड नहीं हिंदू ये करता है जी ये पकवान है वो भगवान है बाबास जब तक किससे निकलोगे नहीं घलत फैमिया दूर नहीं कर बड़े कहते थे कि खून जोश मारता है आप अगर कॉस्त देखें पठान वहां पठान यहां बलोच वहां बलोच यहां कश्मीरी वहां कश्मीरी यहां सिख वहां सिख यहां सिंग यहां मियां यहां पंजाबी वहां पंजाबी यहां हिंदू वहां हिंदू यहां आप ल लेकिन सर अगर हम 1100 साल पीछे चले जाएं तो सर सारे एक इंडिया कॉंपनी आने से पहले डेर दो साल पहले जहां पे इंडिया में लोग सोने के पहले में पानी पीते थे फिर वो दोर आया कि वो यू पानी पीने लगे अंग्रेज के दोर में उनके महराजा, बादशा, राजा देखें, डिवाइड एंड रूल था, वो वहां पे चला गया फिजिकली यहां पे मौझूद नहीं है ब्रिटन्स अगर आप बाइबल को मानते हो अगर आपका डूम्स डे, लास डे आफ जज्ज्मन्ट पे एमान है आप लोग नहीं बक्षे जाओगे लूट मार की हम आपको माफ करते हैं कोहे नूर हम आपसे नहीं मांगते यार वो घलत फहिमी तो दूर करो वो रिकार्ड तो हमें दो कि हम क्या करके गए थे आप आप दोनों न्युक्लियर पावर हो ना लड़ो लड़ मर जाओगे हमने अचिप यार हम करते हैं हम आपको अपना न इक डिकलियर कर देते हैं कि आप हमारा सेकंट कैपिटाल एंडिया पाकिस्तान का लेकिन वो हमें सच रख के बताओं हमने क्यों लड़ाया था आपको नहीं मांगते अपना सोना, नहीं मांगते कोई नूर, कुछ नहीं मांगते जो लूट, यर क्या किया आपने, कितनी भारी की मांगते, क्या ये रोड बनाए, सब कुछ किया, उस दोर में जो इंडिया और पाकिस्तान के लोगों ने कंस्ट्रक्शन की थी, गोरों ने यहीं ब कहते हैं आज भी हम क्राउन की हिज़त करते हैं इस वज़े से कि हमारे बड़ों ने उसे उबे किया था हम तो आपके साथ नहीं लेकिन आज तो हमें सच कह दो कि क्या करके गए थे कि हम उस जहनूम संधेरे से निकल जाएं वरना बटन पे हैं हम ना रहे तो ब्रिटन तुम ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमन चेंज आपके लोग भी लंग कैंसल से मर जाएं गर इंडिया और पाकिस्तान लड़ा है हमें यहां पर यह बता जाता है हमारी मीडिया के थे तुरू हमारे पॉलिटिशन के तुरू के इंडिया में मुसलमनों पर बड़ा जुलम होता है आप इस चीज से कैसे देखते हैं, आप इस चीज से एगरी करते हैं, या नहीं इस चीज का जोब कैसे देखते हैं? मैं या देखें, मुस्लिम, जुईश होना कोई नहीं, मैं आपको कहता हूँ, खुरेश साब, जे राम जी की, लोग सुनने आगे, मुझे किसी नहीं क्या कह दिया? मैं कहता हूँ यार अल्ला जिसमे हिनशानियत, अल्ला उससे प्यार करता है, बगवान प्यार करता है, यहृब रूट पी खड़ा हूँके कहा आगे, आते जाती लोग सुनने हैं, दूर भी खड़ें। बल्कि मैं उनको भी कहता ह हूँ, जे मारता जी की, यह इससे क्या हो सब कुछ मा मिलता है बहुत प्यारी बात देगी गाई जिन्हों ने ये बात करके ना इस दो वेर ही खतम करती है लड़ाई जगड़े खतम इंडिया नेवी बेस अगर अमेरिका बना रहा है तो याद रखे सबसे ज़्यादा सीवी पाकिस्तान से जाएंगी वो इंडिया तक नी रहेगा वो बहुत बड़े मैपाने पे पहलेगा अगर आप उसका मैप देखें उसको आप स्टेडी करें मैं किसी दोर में वकील हुआ करता था आपकी कॉंस्टिटूशनल कोर्स ने डिक्रेर किया ही सैनेटरी वरकर क्योंकि जो लोग इंडिया पाकिस्तान के मफाद में काम करते हैं वी आर वन उनको जूते के नीचे रखके मसला जाता है उपर वले का शुकर है मैं आज भी खड़ा और माल रोडियो